दोस्तों मार्केट में एक शार्प डंप आया है अभी रिसेंटली, आप देख सकते हो ऑल्ट्स वगैरह में भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे डंप आया है। तो क्या हो रहा है मार्केट के अंदर, क्या हमारा BULL MARKET खत्म हो गया है? क्योंकि आप देख सकते हो कि अल्ट्स जो है कई परसेंट यहाँ पे बीस बीस तीस तीस परसेंट तक यहाँ पे डंप कर गए हैं। तो क्या हो रहा है मार्केट के अंदर, क्या हम फिर से यहाँ पे डंप होने वाले हैं मार्केट में? क्या गोल्डन क्रॉस जो हमारा आया था वो क्या फेक गोल्डन क्रॉस आया था हमारा, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। और क्या लग रहा है आने वाले टाइम में, क्या मार्केट किस तरफ जाने वाला है, क्या बुलिश जाएगा क्या बेरिश जाएगा, इस वीडियो में कंप्लीट हम एनालिसिस करने वाले हैं, प्लस ऑल्ट्स की एनालिसिस भी करने वाले हैं। वीडियो पूरी देखना और रीजन समझेंगे कि क्यों आ, हो रहा है हमारा यहाँ पे डंप, आरबीआई की तरफ से क्या न्यूज़ निकल के आ रही है और एसईसी की तरफ से क्या मेजर इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रही है। तो दोस्तों मैं हूं प्रशांत, आप देख रहे हो Crypto Kosh चैनल। और यहाँ पे सबसे पहले टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सबसे पहले हम बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे एनालिसिस कर लेते हैं फटाफट। आप देख सकते हो कि अभी रिसेंटली यहाँ पे मार्केट में क्रैश आया है और यहाँ पे मैंने आपको वार्न भी किया था, यहाँ पे दो दिन पहले यहाँ पे आपको वीडियो बनाई थी, मैंने आपको बताया भी था, आप देख सकते हो टारगेट मैंने आपको बताया था कि बिटकॉइन कहाँ तक जा सकता है। यहाँ पे मैंने आपको फिबोनाची यहाँ पे ड्रॉ करके ही बताया था। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था, आप देख सकते हो दो दिन पहले की ये वीडियो है, मैंने आपको बताया था कि जो गोल्डन रेशियो है हमारा फिबोनाची का 21,800 के अराउंड यहाँ पे बिटकॉइन जा सकता है। और आप देख सकते हो कि वही यहाँ पे यहाँ पे हुआ, बिटकॉइन का प्राइस नीचे की तरफ डंप किया और यहाँ पे आप देख सकते हो कि फिबोनाची जो लेवल है हमारा 21,800 यहाँ पे हिट कर गया, ठीक है, ऑलमोस्ट यहाँ पे हिट करने वाला है। अच्छी यहाँ पे सपोर्ट हमारी काम करेगी। और यहाँ पे मैंने आपको समझाया भी है कि हमेशा ऐसा नहीं होता कि मार्केट हमेशा पंप ही करता चला जाएगा, राइट। थोड़ा कूल ऑफ आता है मार्केट में, थोड़ा यहाँ पे एक्सपैंड होता है मार्केट, थोड़ा यहाँ पे सेल ऑफ भी होता है, जो प्रॉफिट बुकिंग होती है, तो यहाँ पे थोड़ा सेल ऑफ भी हम देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्राइस जो है अभी जो हमारा टारगेट है यहाँ तक हिट कर गया और यहाँ पे एक अच्छी यहाँ पे सपोर्ट बढ़ रही है और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ से अब हम एक बाउंस ले सकते हैं आने वाले टाइम में। थोड़ा यहाँ पे सेल ऑफ और दिखेगा, अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे 21,500 तक यहाँ पे मिन तक जा सकते हैं मिनिमम, और फिर यहाँ पे एक अच्छा यहाँ पे बाइंग होगी और बाइंग होने के बाद एक अच्छा यहाँ पे मूवमेंट हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑल्ट्स के बारे में हम देखने वाले हैं, ऑल्ट्स कौन से कौन से यहाँ पे पिक करें, क्योंकि मैंने आपको कई सारे ऑल्ट्स यहाँ पे आपको बताए भी थे। अगर आप मेरी वीडियो देखोगे तो मैंने आपको मीम कॉइन्स के बारे में एक लिस्ट निकाली थी और यहाँ पे एक और यहाँ पे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट यहाँ पे लिस्ट निकाली थी, तो उसके अंदर आपको कंप्लीट यहाँ पे लिस्ट मिल जाएगी, तो आप उन कॉइन्स को यहाँ पे होल्ड कर सकते हो जो यहाँ पे एक अच्छी यहाँ पे बाइंग हो सकती है, ठीक है। एक अच्छे सपोर्ट पे भी चल रहे हैं, अच्छे सपोर्ट पे भी सारे कॉइन्स आ गए हैं। और यहाँ पे हम एनालिसिस कर लेते हैं एडीए वगैरह के बारे में। और यहाँ पे अगर आप देखते हो एडीए में भी एक शार्प यहाँ पे मूवमेंट आया है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि थोड़ा यहाँ पे मेरे को लग रहा है कि थोड़ा यहाँ पे और सेल ऑफ आएगा, बिटकॉइन में थोड़ा यहाँ पे पैसा यहाँ पे और बढ़ेगा। और अगर आप डोमिनेंस देख लेते हो तो मैं आपको सबसे पहले डोमिनेंस दिखाना चाहता हूँ कि डोमिनेंस भी एक अच्छी खासी गिरी है मार्केट में एंड यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे सपोर्ट लेगी ये डोमिनेंस जो है हमारी, थोड़ी यहाँ पे सपोर्ट लेने वाली है, फिफ्टी थ्री फिफ्टी थ्री परसेंट के अराउंड ऑलमोस्ट यहाँ पे आ गई है। तो यहाँ पे थोड़ा सपोर्ट लेके अगर ये बढ़ना स्टार्ट होती है तो बिटकॉइन के अंदर फिर से एक मार्केट में पंप आएगा, बिटकॉइन में पंप आएगा, पैसा नया बिटकॉइन में आएगा और फिर यहाँ पे हमारे ऑल्ट कॉइन्स में यहाँ पे पैसा फ्लो होने वाला है, ठीक है। तो थोड़ा यहाँ पे ऑल्ट्स जो है थोड़ा यहाँ पे फिर से एक हफ्ता के अराउंड यहाँ पे लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि अभी जो एडीए का पोजीशन ये चल रही है कि एडीए में थोड़े यहाँ पे डंप देख सकते हैं, जीरो पॉइंट थ्री के अराउंड, जीरो पॉइंट थ्री थ्री के अराउंड यहाँ पे हम देख सकते हैं एडी को जाते हुए। नेक्स्ट अगर आप बीएनबी के बारे में बात कर ले तो आप बीएनबी आप देख सकते हो कि बीएनबी में एक मूवमेंट आया है और अभी जो सपोर्ट मेरे को लग रही है वो यहाँ पे थ्री हंड्रेड डॉलर्स के थोड़ा नीचे जा सकता है, बीएनबी तोड़ सकता है और फिर यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे बढ़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे मैटिक के बारे में बात कर लेते हैं तो मैटिक में भी एक यहाँ पे इतना बड़ा डंप नहीं आया मैटिक में अभी, लेकिन थोड़ा यहाँ पे एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ पे वन डॉलर तक हम टच कर सकते हैं। तो मैटिक में अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको वन डॉलर के अराउंड तो डेफिनेटली इसमें पिकअप यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। और फटाफट शिबा के बारे में बात कर लेते हैं। कल मैंने आपको शिबा के बारे में बताया था, मैंने आपको बताया था शिबा में एक सपोर्ट यहाँ पे बन रही है और आप देख सकते हो कि अभी करंटली ये सपोर्ट में चल रहा है। तो डेफिनेटली मैं थोड़ा बहुत यहाँ पे बाय करने वाला हूँ इसको, थोड़ा रैली मारेगा फिर से इसको हम एग्जिट करने वाले हैं, राइट। डोज में अगर आप देख लेते हो तो डोज में भी यहाँ पे सेल ऑफ हुआ है और एक तरीके से जो हमारा राइजिंग ये चैनल बन रहा था, अभी जो है डोज में जो मेरे को लेवल लग रहा है वो जीरो पॉइंट जीरो सेवन का यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इस लेवल तक यहाँ पे जा सकता है। आप देख सकते हो एक यहाँ पे सपोर्ट भी है इस रीजन में, तो ये जो रीजन है काफ़ी इंपॉर्टेंट रीजन है और यहाँ पे एक अच्छी यहाँ पे सपोर्ट बनेगी, ठीक है। अगर आप डॉट के बारे में बात कर लेते हो तो डॉट में भी आप देख सकते हो कि डॉट में भी थोड़ा सेल ऑफ आया है और यहाँ पे हम अगर देखते हैं तो सेम वही यहाँ पे पैटर्न बन रहा है जो हमारा राइजिंग चैनल पैटर्न है, ठीक है। तो थोड़ा यहाँ पे सेल ऑफ हम देख सकते हैं मार्केट के अंदर। थोड़ा यहाँ पे बिटकॉइन में अगर यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे स्टेबलाइज रहता है, थोड़ा मार्केट में ऑल्ट्स में थोड़ा यहाँ पे डंप देख सकते हैं और एक अच्छा यहाँ पे पिकअप हो सकता है, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हो सकता है अगर सिक्स डॉलर के नीचे यहाँ पे आ जाता है, six point five point eight dollars के अराउंड यहाँ पे मिल जाता है डॉट, तो एक अच्छी यहाँ पे बाइंग हो सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे अपडेट्स के बारे में, मेजर अपडेट्स के बारे में देख लेते हैं जो आरबीआई की तरफ से आई है। और आरबीआई ने अभी जो है repo rate यहाँ पे इंक्रीज कर दी है और यहाँ पे अगर आप नहीं मानते हो तो repo rate और जो आरबीआई है और मेजर मेजर, क्योंकि आपको पता है इंडिया की पॉपुलेशन काफ़ी है और इन्वेस्टर्स भी काफ़ी हो गए हैं इंडिया के अंदर जो यहाँ पे मार्केट में पैसा यहाँ पे डालते हैं। अब यहाँ पे मार्केट में अगर repo rate बढ़ती है तो यहाँ पे बाइंग पावर जो होती है लोगों की वो कम हो जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर ये repo rate कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाती है तो हमारा मार्केट में एक सडन डंप भी आता है। तो कुछ कुछ फैक्टर्स होते हैं जो इस डंप में यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं, क्योंकि मतलब इंटरनेशनल भी यहाँ पे इफेक्ट्स होते हैं मार्केट के प्राइसेस हमारे repo rate से। तो इंडिया में भी यहाँ पे आप देख और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी जो रिसेंटली अडानी के स्टॉक्स यहाँ पे डाउन हुए थे और मार्केट में एक अनस्टेबिलिटी आई, तो यहाँ पे आरबीआई ने थोड़ा यहाँ पे डिसीजन लिया है, हार्श डिसीजन लिया है और यहाँ पे repo rates यहाँ पे बढ़ा दिए गए हैं। अब तो दोस्तों जब ये repo rates बढ़ते हैं तो हमारा आरबीआई जो है वो बैंक से ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है और यहाँ पे जब इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है तो लोगों को भी यहाँ पे ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ता है अपने लोन्स पे, ई एम आईज पे। तो यहाँ पे बाइंग पावर थोड़ी यहाँ पे कम हो जाती है और मार्केट में थोड़ी यहाँ पे स्टेबिलिटी आ जाती है। अब यहाँ पे repo rate बढ़ा है तो डेफिनेटली ये डाउन जरूर करेंगे। टारगेट ये है कि कुछ मंथ्स में आने वाले टाइम में ये फोर परसेंट तक यहाँ पे repo rate डाउन कर दें, जिससे फिर से हमारी जो मार्केट है वो थोड़ा यहाँ पे बुलिश हो जाए, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट मेजर न्यूज़ जो निकल के आ रही है वो एसईसी की तरफ से यहाँ पे निकल के आ रही है और एसईसी के यहाँ पे कुछ यहाँ पे लीक हुआ है कि कुछ यहाँ पे मेजर अनाउंसमेंट होने वाली है एसईसी की तरफ से।
यहाँ पे कहा यह जा रहा है कि हो सकता है कि रिपल की यहाँ पे सेटलमेंट हो जाए। और दोस्तों हमें ये भी पता है कि रिपल के फेवर में ही हमारा जो है इसमें बयान आने वाला है और एसईसी की जैसी सेटलमेंट होगी रिपल में हम एक प्राइस मूवमेंट देख सकते हैं। तो रिपल में थोड़ा यहाँ पे वॉच आउट कर सकते हो। रिपल एक काफ़ी पुराना कॉइन है और एक अच्छा यहाँ पे पंप कर सकता है। दोस्तों जो भी अपडेट्स निकल के आएगी एसईसी की तरफ से या फिर जो भी अपडेट्स निकल के आएंगी मैं इंस्टेंटली यहाँ पे आपको Telegram में अपडेट कर दूंगा। तो मेक श्योर Telegram को ज्वाइन कर लेना, फर्स्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों इतना ही वीडियो में रखते हैं। और क्या लगता है कि बिटकॉइन का प्राइस क्या और डंप करने वाला है या नहीं करने वाला है, या फिर हमारे जो सपोर्ट है यहाँ से एक बाउंस करेगा, मेरे को कमेंट में जरूर बताना। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो करने वाला एट the rate crypto Kosh आपको मिल जाएगा। ठीक है, मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.